Welcome my dearest friend ये प्लांट आप देख रहे हैं, ये साइकस प्लांट है। इसे हम सागो प्लांट और साइकट प्लांट्स के भी नाम से जानते हैं। आज मैं आपको बताऊँगी इसकी care करना और इसका फर्टिलाइज़र और इसका पेस्टिसाइड घर का बना हुआ हम कैसे दें और इस प्लांट को ज़्यादा से ज़्यादा तेज़ी से ग्रो कैसे किया जाए। तो फ्रेंड्स, इसी के ऊपर आज की मेरी वीडियो बनने वाली है। चैनल शुरू होने से पहले लाइक करें, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, साथ में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करें, ऑल के ऑप्शन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली कोई भी नोटिफिकेशन आप तक ईजिली पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स, ये प्लांट्स बहुत ही सुंदर लगता है, ये एक लोटस की तरह खिलता है, इसकी कई तरह की लीव्स ब्रांचेज निकलती हैं, बहुत प्यारा लगता है। इंडोर प्लांट है, आउटडोर प्लांट है, आप इसे कहीं भी सर्वाइव कर सकते हैं। बस इसकी थोड़ी सी देख रेख चाहिए होती है। मैं आपको बताऊंगी कि घर का बना हुआ फर्टिलाइज़र, खाद और बाहर की खाद मैं कैसे देती हूँ। और पेस्टिसाइड ये आप देख रहे हैं, ये एक सस्ता किचन में मिलने वाला पेस्टिसाइड है। इसके बारे में भी मैं आपसे चर्चा करूँगी और दिखाऊँगी मैं ये कैसे देती हूँ, कब कब देती हूँ। और एक पेस्टिसाइड ये भी है, ये एक मेडिसिन है, इसके बारे में भी मैं आपसे चर्चा करूँगी। तो फ्रेंड्स चलिए आइए देखते हैं पूरी वीडियो को। तो फ्रेंड्स ये मेरा साइकस का प्लांट है, देखिए इसकी ब्रांच अब निकलना शुरू होने वाली है। ये मैं लेकर आई थी, अभी दो महीने पहले ही लेकर आई थी। इसकी ब्रांच नीचे की तो निकल गई, लेकिन अब आप देखेंगे छोटी-छोटी कलियां निकल रही हैं इसमें। ये लगभग कई बार चार कलियां निकलती हैं, कई बार सेवन कलियां निकलती हैं और ये पूरा इस तरीके से लोटस की तरह खिल उठता है प्लांट, बहुत सुंदर है। इस प्लांट को ज़्यादा care की ज़रूरत नहीं होती। अगर इसकी पत्तियां पीली पड़ रही हैं तो आप उसे हटा दीजिए। ये कांटेदार पत्तियां होती हैं इसकी, सुंदर लगती है। आफ्टर 25 डेज़ आप इसकी सॉइल को मूव करते रहें ताकि इसके अंदर ऑक्सीजन जा सके। और मिट्टी को जब आप मूव करें तो ध्यान रखें उस वक्त पानी बिल्कुल ना दें, हमें पानी नहीं देना चाहिए। उसके दूसरे दिन आपको पानी देना चाहिए। इस प्लांट में ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती, इस प्लांट को ज़्यादा गीला रखने की भी ज़रूरत नहीं है। देखिए आप इसकी कई ब्रांचेस निकल रही हैं, लगभग ऑलमोस्ट सेवन ब्रांचेस मुझे दिख ब्रांचेस इसकी एक साथ आती हैं। ये लगभग एक साल में एक बार ब्रांचेस निकालता है। फ्रेंड्स बहुत सुंदर प्लांट है, इंडोर में भी आउटडोर में भी आप ज़रूर लगाएं। थोड़ी सी care मांगता है ये। इसमें आपको पानी ज़्यादा हर वक्त गीला रखने की इसकी ज़रूरत नहीं होती। जब इसका पानी सूख जाए तब आपको इसमें पानी डालना होता है। तो आप देखिए इसकी ब्रांचेज अब निकलने वाली हैं। मैं आपको वीडियो शूट करके दिखाती रहूँगी आगे की अपडेट ज़रूर। I would like to say कि मैं इसकी care किस तरह करती हूँ। फ्रेंड्स मैं घर का ही बना हुआ फर्टिलाइज़र खाद देती हूँ। ये आप देख रहे हैं केले के छिलके हैं, ये मैं सुखाकर इसको डाल देती हूँ। आप चाहें तो इसे पीस सकते हैं मिक्सी से, मैं ऐसे ही डाल देती हूँ, पोटेशियम की मात्रा मिल जाती है। अब मैं बात करती हूँ जो हम नर्सरी से फर्टिलाइज़र लेते हैं, खाद लेते हैं, उसके बारे में। तो फ्रेंड्स ये नीम खली है, ये भी आप एक चम्मच हर बीस दिन के अंदर डाल सकते हैं। ये डीएपी है, ये एक घुलनशील गोलियाँ होती हैं ब्लैक कलर की, ये आप डाल देंगे तो इसमें नाइट्रोजन फास्फोरस होता है। ये जिंक है, इसके अंदर पोटेशियम की मात्रा होती है, कैल्शियम भी होता है और अच्छे से मिलता है। ये पोटास है फ्रेंड्स, इसमें नाइट्रोजन फास्फोरस ये सभी मिलता है। ये बॉन मिल है, इसके अंदर कैल्शियम की मात्रा होती है। तो मैं आपको ये सभी फर्टिलाइज़र दिखा रही हूँ। ये मैथोलियन है, ये एक मेडिसन है जो हम इसकी पत्तियों पर और मिट्टी के अंदर डालें तो सभी कीड़े चींटियाँ सब मर जाती हैं और ये स्वस्थ हो जाती हैं। और दूसरी तरफ मैं आपको दिखाऊंगी जो मैं घर में बनाकर किचन वेस्ट से फर्टिलाइज़र रखती हूँ लिक्विड के रूप में। ये देखिए मैंने बाउल ले रखी है, ये धूप में मैं रखती हूँ इसे, इसमें इतनी सड़न आ रही है, बदबू आ रही है, लेकिन ये अच्छा लिक्विड फर्टिलाइज़र मेरे प्लांट्स के लिए बन चुका है। ये केले के छिलके थे और ये प्याज के छिलके हैं जो मैं अब दिखा रही हूँ आपको, इसमें पोटेशियम मिलेगा। और ये गार्लिक के छिलके हैं, गार्लिक पील है। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप कोई भी सब्जी को आप रख सकते हैं धूप में ढककर और दो तीन दिन में ही ये अच्छे फर्टिलाइज़र बन जाते हैं। तो थोड़ा-थोड़ा देती हूँ मैं, ज़्यादा नहीं। तो आप देख रहे हैं इसकी कलियाँ सारी खिल चुकी हैं, निकल आ, निकल आई हैं, कितना प्यारा पौधा लग रहा है। और ऐसे ही मैं फर्टिलाइज़ करती हूँ। ये केले के छिलके का पील है और ये इसके अंदर पोटेशियम की मात्रा होती है। आप चाहें तो ऐसे ही दे सकते हैं, थोड़ा सा ज़्यादा नहीं, बीस या तीस एम एल दीजिए, नहीं तो एक लीटर में आप बीस तीस एम एल डालकर दे सकते हैं। तो मैं इस तरह से देती रहती हूँ। तो हर वक्त मेरे पास फर्टिलाइज़र मौजूद रहता है, खाद मौजूद रहती है। ये आप देखिए नई नई ब्रांचेस निकलती हैं, इसके छोटे छोटे पौधे निकलते हैं, इसी में से निकल आते हैं। आपको नया प्लांट खरीदने की ज़रूरत नहीं होती, बस आप इसके नीचे से सॉइल को हटा दीजिए, फिर क्या होगा, इसमें नए नए प्लांट निकलना शुरू हो जाते हैं, बस उसे आप ग्रो कर सकते हैं। तो इस तरह से साइकस का प्लांट आप न्यू ग्रो कर सकते हैं। Now we are talking about pesticides. घर का बना हुआ एक दवाई मेडिसिन मैं देती हूँ। ये हल्दी है, टर्मरिक है, ये हर किचन में मिल जाती है। बस इसे आप डाल दीजिए इसकी जड़ों में, इससे क्या होगा, चींटियाँ और जो कीड़े होते हैं वो सब मर जाते हैं, नहीं रहते हैं। तो आप इसे ज़रूर डालें हर बीस दिन में। तो ऐसा ही मैं करती हूँ। और ये फ्रेंड्स दूसरा है मैथालियन, ये एक मेडिसिन होती है, ये आप इसके जो लीव्स पर, ब्रांचेस पर भी डाल सकते हैं, इसकी मिट्टी में भी डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप इसे सूखा भी डाल दें, चाहे इसे आप पानी में डालकर एक चम्मच एक लीटर पानी में डालकर दे सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा ये पेस्टिसाइड है, सारे कीड़े मार देता है। वाकई में ये दोनों ही असरदार हैं, आपका जो दिल करे आप वो यूज़ करें। मैंने आपको दोनों तरीके बता दिए हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से मेरा साइकस का प्लांट हेल्दी रहता है, अच्छा बना रहता है, इसमें कभी कीड़े नहीं लगते हैं और ये स्वस्थ रहता है। देखिए कितना सुंदर लग रहा है और ऐसे ही ये धीरे धीरे बढ़ता जाएगा, आगे ऊपर से ब्रांच निकालता रहेगा। ये हर छः या आठ महीने के अंदर एक बार ब्रांचेज निकालता है ये और ये बढ़ता रहता है, तेज़ी से ग्रो करता है। तो मैंने इसे लगभग चौदह इंच के पॉट में रखा हुआ है, बड़े पॉट में। जब स्टार्टिंग में मैं इसे लेकर आई थी तो मैंने इसे दस इंच के पॉट में रखा था, फिर मैंने इसे ट्रांसफ़र कर दिया। तो फ्रेंड्स आप देखिए थोड़ी सी care मांगता है, आप इसे घर का फर्टिलाइज़र दीजिए, घर की बनी हुई दवाई बनाइए और दीजिए, तो ये स्वस्थ और हेल्दी बना रहता है। तो आपका पौधा कभी ख़राब नहीं होगा, ये कई सालों तक ऐसा ही बना रहेगा और आगे बढ़ता रहेगा फ्रेंड्स। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करें और हाँ फ्रेंड्स, ऑल के ऑप्शन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली मेरी कोई भी नोटिफिकेशन आप तक ईजिली पहुंच जाए। तब तक के लिए फ्रेंड्स चलते हैं, बाय बाय, टेक care.